हाय ऑल strawberries विंटर का फ्रूट है बहुत अच्छा। और जब विंटर ओवर हो जाता है, समर्स आते हैं तो काफ़ी लोग क्या करते हैं कि उनको लगता है strawberry का प्लांट अब fruting नहीं करेगा तो वो लोग इस प्लांट को डिस्कार्ड कर देते हैं, जो कि <clears throat> जानकारी ना होने की वजह से ऐसा करते हैं। strawberry का जो प्लांट है वो हमेशा हम अपने पास सेव करके रख सकते हैं। उसके लिए बहुत छोटी छोटी चीज़ें हमें करनी है strawberry के प्लांट के साथ, क्योंकि ये ठंड का प्लांट है और गर्मी की बहुत तेज़ धूप इसको बर्दाश्त नहीं होती है और इसमें लीफ बर्न हो जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसको लीफ बर्न से बचाने के लिए किसी सेमी शेड एरिया में रखना है। इसको शेड में बिल्कुल ना रखें, इसको सेमी शेड एरिया में रखें। जैसे कि मेरे टेरिस में ये जो स्पेस है ये मेरे डॉर्मेंसी वाले प्लांट्स के लिए परफेक्ट है, क्योंकि यहाँ मॉर्निंग की धूप आती है बट डे की जो एकदम नून वाली, जो आफ्टरनून वाली कड़ी धूप होती है वो नहीं आती, तो इनको मैं वहीं शिफ्ट कर दूँगी। इनमें जैसे अभी हल्की फुल्की fruting हो रही है उसको मैं छोड़ दूँगी, और जिनमें मुझे लग रहा है कि अब बिल्कुल fruting नहीं होगी, जिस प्लांट को अभी हमें नेक्स्ट ईयर के लिए रखना है, सेव करना है, तो उनके साथ क्या करना है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। एक strawberry के प्लांट से आप बहुत सारे strawberry के प्लांट तैयार कर सकते हैं, और यकीन मानिए मैं सच बोल रही हूँ, बहुत सारे प्लांट्स। जिस तरह से स्पाइडर प्लांट्स में हमारे रनर्स होते हैं, उसी तरह से बारिश के दिनों में इनमें भी रनर्स निकलते हैं, और उन रनर्स को हम कट करके बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। इनका fruting वीडियो मैं नहीं शेयर कर पाई क्योंकि strawberry ऐसा फ्रूट है जो हर बच्चों के लिए बहुत टेम्पटिंग होता है, और रेड कलर आने से पहले ही जब इनमें पिंक कलर था तभी बच्चे इसको तोड़कर खा रहे थे। तो मैंने बस एक दो क्लिपिंग इसकी शूट करी थी जो मैं साइड में शेयर कर रही हूँ, आप देखिएगा। खैर अभी इसको हमें क्या करना है कि ये जो प्लांट है इसको हमें बिल्कुल चॉप ऑफ कर देना है। चॉप करके हम इसको बिल्कुल ट्रिम करके इसको सेमी शेड में रख देंगे, और बारिश के दिनों तक ये फिर से हरा भरा बुशी हो जाएगा, बहुत सारे रनर्स आएंगे और उनको ही हम कट करके फिर से रिपोर्ट करेंगे, जिसका वीडियो मैं फिर शेयर करूंगी बारिश के दिनों में। अब जैसे कि मेरा ये बड़े कंटेनर में लगा है और ये कंटेनर मुझे सीजनल प्लांट के लिए चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, इनको यहाँ से निकाल कर इसमें शिफ्ट कर दूँगी नर्सरी पैकेट्स में, क्योंकि ये इजीली शिफ्ट हो जाता है, कहीं भी एडजस्ट हो जाता है और अभी इस प्लांट की हमें ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से नर्सरी पैकेट में डालकर कहीं भी किसी भी प्लांट के नीचे हम सेव कर सकते हैं। और उसकी ट्रिमिंग और 10 दिन के बाद करूँगी ताकि जो इसका रूट सिस्टम है वो अच्छे से सॉइल में एडजस्ट हो जाए। उसके बाद इसका ऊपर का जो पोर्शन है उसको एक बार पूरा ट्रिम कर दूंगी, तो फिर ये नए से जो है इसकी ग्रोथ आएगी और फिर इसमें नए नए रनर्स निकलेंगे, प्लांट फिर से हेल्दी एंड बुशी हो जाएगा। इसी तरह से सारे प्लांट्स में आपको ट्रीटमेंट करनी है। बट कुछ प्लांट ऐसे भी हैं मेरे जिसमें बहुत अच्छी अभी ताज़ा ताज़ा जो है fruting स्टार्ट हुई है, तो उनको मैं इस बार रहने दूँगी, क्योंकि मुझे लगता है अगर सेमी शेड में डालेंगे, थोड़ा सा खाद वगैरह देंगे तो फिर से इसमें फ्रूटिंग आ सकती है। देखें, बहुत अच्छी इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट हुई है। तो इस वाले को मैं छोड़ दूँगी और बाकी जितने प्लांट्स हैं, उसको मैं नेक्स्ट ईयर के लिए सेव करने के लिए रख दूँगी। strawberry का प्लांट जो होता है वो थोड़ा कॉस्टली होता है और इसीलिए खुद से तैयार करना एक बहुत इंटेलिजेंट आइडिया है strawberry के प्लांट को। स्पेशली जब आपको ये पता है कि आपके प्लांट की वैरायटी बहुत अच्छी है, आप इससे बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं, आप इनको एज गिफ्ट पर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। हर बच्चे को अपने बच्चे के रिटर्न गिफ्ट्स में, किसी चीज़ में भी आप strawberry के सैपलिंग्स लगाकर उनको दे सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। हैप्पी खेती, बाय।